दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने YouTube channel के लिए एक प्रोफेशनल logo किस प्रकार से बनाएंगे। जब आप अपने चैनल पर एक प्रोफेशनल logo बना लेते हैं तो आपका चैनल देखने में बहुत ही अच्छा लगता है और लोगों को देखकर आपका logo जितना अच्छा होता है ऑडियंस उतना आपके चैनल को पसंद करने लगता है, जिसके कारण से कुछ हद तक आपका चैनल ग्रो करवाने में लोगों का भी महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो आज के वीडियो में हम मोबाइल के माध्यम से एक प्रोफेशनल logo बनाना आपको सिखाएंगे, जो आप बहुत ही इजीली तरीका से बना पाइएगा। दोस्तों, मेरा नाम है लक्ष्मी कुमार और आप देख रहे हैं tech boy Laxmi YouTube channel. तो दोस्तों, चलिए मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और आपको मोबाइल से एक प्रोफेशनल logo बनाना आपको सिखाते हैं।
दोस्तों, एक प्रोफेशनल logo बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी जिसका नाम है pixellab. pixellab application आपको खोल लेना है। pixellab एप्लीकेशन खोलने के बाद यहाँ से आपको तीसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं शेप्स का ऑप्शन आ रहा है। शेप्स के ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। शेप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इसमें जो गोला वाला आपको दिखाई दे रहा है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको ओके कर देना है। गोला वाला सिलेक्ट करने के बाद अगर आप इसमें स्ट्रोक्स देना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कलर चेंज करने वाला है। जो भी कलर आप रखना चाहते हैं यहाँ से आप सिंपली इसका कलर चेंज कर सकते हैं। जो भी कलर आपको पसंद हो यहाँ से आप कलर सिलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए मैं ये वाला कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से इसको ओके कर देता हूँ। इसको ओके करने के बाद यहाँ पर आगे स्क्रॉल कीजिएगा तो इसमें स्ट्रोक्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जिस कलर का आप स्ट्रोक्स देना चाहते हैं यहाँ से आप स्ट्रोक्स चुन करके यहाँ से इसको आप ऐसे अगर ज़्यादा स्ट्रोक्स देना चाहते हैं तो यहाँ से बढ़ा लीजिए और इस प्रकार से बढ़ाकर यहाँ पर स्ट्रोक्स दे सकते हैं। इसको देने के बाद इसमें आप अगर कुछ लिखना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ प्लस वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आपका चैनल जिस कैटेगरी का है, अगर आप ब्लॉग बनाते हैं तो ब्लॉग से संबंधित लिख सकते हैं। अगर आप टेक का चैनल बनाते हैं, जैसे मैं टेक का चैनल है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, जैसे मेरा नाम है tech boy Laxmi, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ tech boy Laxmi. यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ tech boy Laxmi.
इस प्रकार से लिखने के बाद इसको ओके कर दीजिएगा। ओके कर देने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है, यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद अगर इसमें आप इसका साइज बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और साइज के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस प्रकार से यहाँ से आप इसका साइज घटा बढ़ा सकते हैं। इस प्रकार से करने के बाद इसमें अगर आप फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो आगे स्क्रॉल कीजिएगा। यहाँ फॉन्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। फॉन्ट्स के ऑप्शन में यहाँ बहुत सारा फॉन्ट्स दिया गया है। आप अपने इच्छा अनुसार जो भी फॉन्ट चूज करना चाहते हैं चूज कर लीजिए। मैं ये वाला फॉन्ट यहाँ चूज कर लेता हूँ, यहाँ से ओके करता हूँ। तो देखिए कुछ इस प्रकार आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको एडजस्ट कर लेना है। इसको एडजस्ट करने के बाद अगर इसमें आप इसमें अगर आप स्ट्रोक्स देना चाहते हैं तो आगे स्क्रॉल कीजिएगा। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं स्ट्रोक्स का यहाँ ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जिस कलर का आप इसमें स्ट्रोक्स देना चाहते हैं ऐसे इसमें आप अपने इच्छा अनुसार से स्ट्रोक्स देकर यहाँ से घटा बढ़ा सकते हैं। तो चलिए इस प्रकार से मैं यहाँ पर स्ट्रोक्स दे देता हूँ। स्ट्रोक्स देने के बाद इसमें अगर आप पिक्चर ऐड करना चाहते हैं तो फिर से प्लस वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है। गैलरी में आपको जाना है। गैलरी में जाकर आपको यहाँ से फ़ोटो चूज कर लेना है। चलिए मैं अपना एक फ़ोटो चूज कर लेता हूँ। यहाँ गैलरी से मैं अपना एक फ़ोटो चूज कर लिया हूँ। इस प्रकार से आप इसको काट सकते हैं। यहाँ से मैं एक फ़ोटो यहाँ से चूज कर लिया हूँ। इसको इस प्रकार से आपको छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद इस प्रकार से आपको यहाँ पर व्यवस्थित कर लेना है। तो इस प्रकार से व्यवस्थित हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से अगर इस पे फ़ोटो पर भी आप स्ट्रोक्स देना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ से स्ट्रोक्स दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ जिस कलर का स्ट्रोक्स आप देना चाहते हैं वो कलर आप सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से आप स्ट्रोक्स देकर घटा बढ़ा भी सकते हैं। इस प्रकार से अगर आप youtube logo इसमें लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आपको फिर से गैलरी में जाना है और आपको youtube logo यहाँ से चूज कर लेना है। इस प्रकार से youtube logo आपको चूज करने के बाद यहाँ से आपको यहाँ से आपको लगाने का ऑप्शन दिखाई दे देगा। यहाँ से इसको आप छोटा कर लीजिए।
छोटा करने के बाद यहाँ जहाँ भी आप लगाना चाहते हैं, जैसे मैं ऊपर लगाना चाहता हूँ, ऊपर लगा लिया youtube logo. ऐसे लगाने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सेव एज इमेज पर क्लिक करना है और फॉर्मेट में आपको पीएनजी चूज कर लेना है। पीएनजी चूज करने के बाद डायमेंशन में आपको यहाँ पर क्लिक करना है और अल्ट्रा कर लेना है। अल्ट्रा करने के बाद सेव टू गैलरी कर लेना है। सेव टू गैलरी करने के बाद इस प्रकार से आपका logo बनके तैयार हो जाएगा।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप एक प्रोफेशनल logo बनाना सीख गए होंगे। अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगा हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो मैं आपके लिए समय-समय पर लाता रहूं। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक जय हिंद।